हेलो व्यूअर्स, मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी कि हम कैसे घर पे रखे पुराने गत्तों से बुक मार्क बना सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए घर में रखे पुराने गत्ते। इस पर आप किसी भी तरह का डिज़ाइन बना सकते हैं। जैसे मैंने इस पे एक दिल के आकार का बना लिया है और यहाँ भी एक डिज़ाइन बना लिया है दिल के आकार को। अब हम इसे इस शेप में काट कर अलग कर लेंगे। अब देखिए किस प्रकार से मैंने इसे काट कर अलग कर लिया है। आप जिस भी आकार में काटना चाहें, आप फूल बनाना चाहते हैं, आप तितली बनाना चाहते हैं या इस तरह से दिल का आकार को भी डिज़ाइन बनाना चाहते हैं, आप उसे बनाकर अलग रख सकते हैं। इसके बाद आप इसे मनचाहे रंग से पहले रंग लें, कोई भी जो आपको पसंद आता हो, जैसे लाल, काला, हरा, नीला, पीला। आपके पास अगर पेंसिल कलर है तो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास वैक्स कलर है आप उसको यूज़ कर सकते हैं, क्रेयॉन्स यूज़ कर सकते हैं, वाटर कलर यूज़ कर सकते हैं। अभी मैं यहाँ वाटर कलर यूज़ करूँगी। देखिए मैं किस तरह से इसे ब्लैक कलर चढ़ा रही हूँ। मैं तो ब्लैक कर रही हूँ, लेकिन आपको जो पसंद आए आप वो कलर इस पर कर सकते हैं। मैंने एक पर ब्लैक किया है और दूसरे पर मैं रेड कर दूँगी। अच्छे से इसे करना होगा जिससे ये पता तो चले। थोड़ा सा वो भी छूटा हुआ है, इसके लिए हमें अच्छे से इसे कलर करना होगा। तो देखिए किस तरह से ये मेरा एक तो तैयार हो गया है। अब मैं ये दूसरा वाला लेती हूँ और इस पर मैं लाल रंग करूँगी। ज़रूरी नहीं कि मैं जो कलर ले रही हूँ आप भी वही कलर लें, आप अपने पसंद का कोई भी कलर ले सकते हैं। आप इसे रंग बिरंगे रंगों से भी सजा सकते हैं। हमें इसे अच्छे से कलर करना होगा पहले। मैं इस पर थोड़ा सा और भी कलर लगा दूंगी। अब मैं इस पर ब्लू कलर कर दूंगी। क्योंकि मेरे वाटर कलर में रेड में मैंने ज़्यादा शायद वाटर मिला दिया था, तो कलर पता नहीं चल रहा है। चलिए ठीक ही है ये भी।
दोनों को मैं यहाँ रखती हूँ। अब हमें, अब आपको इन दोनों को अटैच करने के लिए एक रिबन चाहिए, या आपके घर में अगर मोटा धागा हो तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आप किसी भी कलर का धागा या रिबन इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहे तो इसमें एक छेद बना के उसमें बांध दें, या फिर अगर आपके पास फेविकॉल है तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं इसे चिपकाने के लिए। मैं यहाँ सेलो टेप का यूज़ करूँगी, मैं इसमें सेलो टेप से इसे चिपका दूँगी। तो देखिए मैंने किसी इसे इस तरह से चिपका दिया है सेलो टेप से। आप चाहें तो फेविकॉल का भी यूज़ कर सकते हैं और इसे बांध भी सकते हैं। ये मेरा बनकर तैयार है। ये देखिए कैसे हमारा प्यारा सा छोटा सा एक बुक मार्क बनकर तैयार है। अब मैं इसको आपको यूज़ करके दिखलाती हूँ कि हम इसे बुक में कैसे यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए ये तो मेरी डायरी है, लेकिन अगर बुक है और मैं इसे पढ़ रही हूँ और मुझे सेट करना है कहीं भी कि लास्ट मुझे याद रहे कि मैंने लास्ट टाइम इसे कहाँ पढ़ा था, तो जो भी मेरा लास्ट पेज होगा मैं उसमें इसे रख दूँगी, इसे इस तरह से। और देखिए ये, और ये नीचे ऐसे रहेगा और ये मेरे बुक में रखा हुआ है। तो मैं मुझे याद रखने में ये परेशानी नहीं होगी कि मैं किस पेज पर बुक को पढ़ रही थी। तो मेरा प्यारा सा एक छोटा सा बुक मार्क बनकर तैयार हो चुका है। और अगर आपको इसकी यूज़ नहीं है तो आप इसे भी इसके अंदर रख सकते हैं और इसे भी इस तरह भी यूज़ किया जा सकता है कि यहाँ ये धागा लगा हो। और नहीं, अगर आपको अपने डिज़ाइंस को शो करने हैं कि मेरा क्या डिज़ाइन है तो आप इसको यहाँ ऐसे साइड में भी रख सकते हैं और आपको ढूंढने में आसानी होगा। तो इस तरह से आप घर पे इसे ट्राई करिए। आप डिफरेंट डिफरेंट शेप में इसे कट कर सकते हैं, कलर से कलर कर सकते हैं और आपके लिए ये बहुत यूज़फुल होगा। हम अपने डे टू डे लाइफ में ये गत्ते को तो हम फेंक ही देते हैं, आजकल तो ऑनलाइन सामान बहुत आता है, वो डब्बों में रख के आता है, तो आप उसका भी रीयूज़ करके हम इसको अपने घर पे बना सकते हैं। Thank you, thank you so much. अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो और इस तरह के और भी वीडियोज़ अगर आपको देखने हैं तो हम मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें। Thank you so much for watching.